So guys welcome to Play Console. आज की वीडियो में बात करेंगे मार्वल अवेंजर गेम के बारे में, क्यों ये गेम फेल हो गया है और कंपनी को कितना लॉस हुआ है। इसके अलावा अवेंजर का फ्यूचर क्या होने वाला है, हमें फ्यूचर में क्या देखने को मिल सकता है, क्या कंपनी इस पर दोबारा काम करेगी। तो इस वीडियो में मैं डिटेल में आपको इन सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इसी टाइप से मैं गेमिंग न्यूज़ रिलेटेड वीडियोज लाता रहता हूँ। मार्वल एवेंजर्स का लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे, लेकिन जब ये गेम लॉन्च हुआ तो लोगों को ये ज़्यादा पसंद नहीं आया, फैंस को इनफैक्ट ज़्यादा पसंद नहीं आया और स्क्वायर इनिक्स ने काफ़ी पैसा इन्वेस्ट किया था इस अवेंजर के गेम में, लेकिन यहाँ पे उन्हें सक्सेस नहीं मिली। तो पहले मैं आपको बता दूं कि स्क्वायर इनिक्स को कितना लॉस हुआ है। अराउंड फिगर जो निकल के आया है इसका 63 मिलियन लॉस हुआ है कंपनी को अवेंजर के इस गेम से। और गेम का कॉस्ट बताया गया है, जो गेम बनने में लगा है टोटल, वो है 170 टू 190 मिलियन डॉलर्स, जिसमें से 100 मिलियन डॉलर सिर्फ डेवलपमेंट में लगा था गेम का और 60 मिलियन से अबव जो पैसे थे वो मार्केटिंग में लगे थे और अदर स्टफ में लगे थे। तो अराउंड जो है 190 मिलियन डॉलर तक इस गेम का बजट था। बट यहाँ पे कंपनी को 63 मिलियन का लॉस हुआ है और कंपनी ने बताया है 60% कॉपीज को सोल्ड किया है सिर्फ, यानी कि 100% में से 60%, 40% का डेफिनेटली लॉस है। इसके अलावा यहाँ पे ये भी बताया गया कि एग्जैक्ट कॉपीज कितनी बेची गई है इस गेम की, जिसमें जो फिगर निकल के आया है वो है ओनली 3 मिलियन कॉपीज, यानी कि 3 मिलियन कॉपीज जो है टोटल सोल्ड हुई है इस गेम की, जो कि इस गेम के मार्केटिंग के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा कम है। तो काफ़ी बड़ा लॉस हुआ है कंपनी को इस बार और किसी को एक्सपेक्ट नहीं था कि अवेंजर जैसी गेम से इतना बड़ा लॉस हो सकता है। तो इसका डाउनग्रेड का रीज़न क्या है, असल में हुआ क्या है अवेंजर के साथ, कंपनी ने क्या किया है जिसकी वजह से गेमर्स को ये गेम पसंद नहीं आया है, जबकि अवेंजर काफ़ी बड़ा और पॉपुलर franchise है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, इसका जो सबसे बड़ा रीज़न है वो है कंपनी ने इसके गेम प्ले मैकेनिक्स और स्टोरी लाइन पे सही से फोकस नहीं किया है। इस गेम को सिर्फ और सिर्फ अवेंजर के नाम पर निकाल दिया गया है और इसमें परफेक्ट स्टोरी लाइन अडेप्ट नहीं की गई है, जो कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में हमें देखने को मिलती है। तो उस टाइप की हमें स्टोरी बिल्कुल भी इस गेम में देखने को नहीं मिलती। इससे फार बेटर स्टोरी हमें और भी ट्रिपल ए टाइटल्स हैं उनमें मिल सकते हैं, जबकि ये भी एक ट्रिपल ए टाइटल था। कंपनी ने यहाँ पे ज़्यादा फोकस किया था मल्टीप्लेयर पर, जो कि वो भी अनसक्सेसफुल रहा। तो एक चीज़ पे कंपनी ने फोकस किया, स्टोरी पे फोकस नहीं किया, इसीलिए जो है इस गेम को ज़्यादा पसंद नहीं किया गया, क्योंकि मार्वल जो है अपनी स्टोरी की वजह से ज़्यादा जाना जाता है। और फर्स्ट टाइम उन्होंने अवेंजर जैसी गेम बनाई, ट्रिपल ए गेम बनाया, लेकिन उन्होंने मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के किसी भी चीज़ को परफेक्टली अडेप्ट नहीं किया, चाहे उसके कैरेक्टर के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात की जाए या फिर स्टोरी लाइन के बारे में। स्क्वायर इनिक्स और इसके डेवलपर्स ने पूरी तरीके से मार्केटिंग की है इस गेम की, बहुत ज़्यादा मार्केटिंग की है और इस गेम को back in the day Avenger movies के टाइम ही अनाउंस कर दिया गया था ताकि इस गेम की हाइप जो है वो बनी रहे। तो ऐसा हमने पहली बार नहीं देखा है। बैटमैन, स्पाइडरमैन, इन सारे गेम्स के भी हमने TV series, animated series, movies, सारी चीज़ें हमने देखी हैं और सारी चीज़ें परफेक्ट हैं। इनफैक्ट बैटमैन का movie, game, TV series, animated series सब कुछ परफेक्ट है। बैटमैन का कुछ भी जो है अनसक्सेसफुल नहीं है।
लेकिन यहाँ पे मार्केटिंग ही सब कुछ नहीं होती है। आपको इस गेम में एक ही एनिमी बार बार देखने को मिलेंगे, एनिमी के वैरायटीज इस गेम में बिल्कुल भी नहीं है और स्टेजेस के भी वैरायटी इसमें बिल्कुल भी नहीं है। कुछ स्टेजेस को तो मॉडिफाई करके भी इंप्लीमेंट कर दिया गया है। अब यहाँ पे ये भी बताया गया था कि स्पाइडरमैन का डीएलसी आने वाला है, लेकिन प्ले स्टेशन वाले वर्जन में, यानी कि PS4 और PS5 वाले वर्जन में, जो कि अर्ली 2021 में लॉन्च होने वाला है। बट वो भी कुछ ज्यादा कमाल नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये वो स्पाइडरमैन नहीं है जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि स्पाइडरमैन जो इंसोम्नियाक गेम्स की तरफ से आता है उसका गेम प्ले और कैरेक्टर टोटली डिफरेंट है, तो वो चीज आपको अवेंजर के इस गेम में देखने को नहीं मिलेगी। बट इससे एक चीज प्रूफ हो जाती है कि किसी भी मूवी के नाम पर या टीवी सीरीज के नाम पर गेम को नहीं चलाया जा सकता है। बैटमैन जैसी गेम, स्पाइडरमैन जैसी गेम सक्सेसफुल सिर्फ इसीलिए हुई है क्योंकि उनका गेम प्ले और स्टोरी लाइन दोनों चीजें परफेक्ट थी। और यहाँ पे इन्होंने स्टोरी लाइन पे फोकस नहीं करके ऑनलाइन पे फोकस किया है, जो कि ये सही नहीं है, क्योंकि प्लेस्टेशन 5 में भी ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है जिम रायन की तरफ से कि वो लोग मल्टीप्लेयर से ज्यादा स्टोरी लाइन गेम यानी कि solo story line campaign mode में ज्यादा फोकस करेंगे, जो कि सही चीज है एकदम, क्योंकि स्टोरी लाइन गेम की ये बहुत आगे आ चुकी है। एक सिनेमैटिक वे में हमें गेम खेलने का मौका मिलता है, जैसे Last of Us, God of War, ये सब स्टोरी लाइन का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। तो स्टोरी लाइन को हम पीछे नहीं छोड़ सकते। ऑनलाइन आगे आया है लेकिन side by side story line भी बहुत जबरदस्त है, तो स्टोरी लाइन पहले लोग जरूर खेलते हैं, उसके बाद ही कोई ऑनलाइन खेलता है। बट यहाँ पे अवेंजर में यही चीज गलत कर दी गई। और गॉड ऑफ वॉर या फिर अदर जो गेम्स है, जो पॉपुलर ट्रिपल ए टाइटल्स हैं, उन्हें ज्यादा मार्केटिंग की जरूरत नहीं पड़ती है। लास्ट ऑफ अस, अनचार्टेड, क्योंकि ये सारे गेम्स जो हैं ये ऑलरेडी पॉपुलर है, अपनी स्टोरी लाइन की वजह से ही जाने जाते हैं। ये सारे गेम ऑनलाइन भी नहीं है, आपको पता है, लेकिन गेम ऑफ द ईयर का अवार्ड लास्ट ऑफ अस ने जीता है, इससे पहले गॉड ऑफ वॉर ने जीता था 2018 का। तो ऑनलाइन गेम आप देखेंगे तो game of the year award नहीं जीतता है। जो बेस्ट स्टोरी लाइन गेम होती है, जिनका स्टोरी लाइन जबरदस्त होता है, गेम प्ले सिनेमैटिक होता है, वही टाइप्स के गेम जो है गेम ऑफ द ईयर जीतते हैं। तो इस चीज को ध्यान देना चाहिए था स्क्वायर इनिक्स को, बट उन्होंने ऐसा नहीं किया। और ये स्क्वायर इनिक्स का अब तक का सबसे कम प्रॉफिट वाला प्रोजेक्ट था, क्योंकि स्क्वायर इनिक्स ने जितने भी गेम्स बनाए हैं सारे पॉपुलर हैं, तो ये उनमें से सबसे ज्यादा अनपॉपुलर गेम रहा है। और इसे जो पॉपुलैरिटी मिली है सिर्फ और सिर्फ इसके फ्रेंचाइज की वजह से मिली है, इसके मूवीज की वजह से मिली है और इसके बैकग्राउंड की वजह से मिली है, जो कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स है। तो लेट्स सी अब क्या होता है और किस टाइप के डीएलसी ये लोग इंप्लीमेंट करते हैं, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि बहुत सारे डीएलसी कैरेक्टर्स आने वाले हैं। डॉक्टर स्ट्रेंज हो गया, ब्लैक पैंथर हो गया, और भी बहुत सारे कैरेक्टर आपको देखने को मिलेंगे डीएलसी में। बट कितना हद तक सक्सेसफुल होता है वो नहीं पता, क्योंकि गेम ने तो ऑलरेडी हमें डिसअपॉइंट कर दिया है। तो ये तो रही कि अवेंजर फेल क्यों हुआ, इस बारे में मैंने आपको बताया। अब मैं आपको बता दूं अवेंजर का नेक्स्ट प्लान क्या हो सकता है या स्क्वायर इनिक्स अब क्या कर सकता है अवेंजर के प्रोजेक्ट को लेकर। तो मैंने आपको बताया है स्पाइडरमैन का डीएलसी 2021 में आने वाला है। इसके अलावा और भी डीएलसी आपको 2021 में देखने को मिलेंगे मार्वल्स अवेंजर के लिए। लेकिन यहाँ पे फ्यूचर प्लानिंग जो है वो इसकी डिस्क्लोज नहीं की गई है अभी तक। बट कंपनी ने इस चीज की कंफर्मेशन कर दी है कि आपको नेक्स्ट जनरेशन कंसोल्स यानी कि PS5 और एक्सबॉक्स सीरीज एक्स में इसका इनहेंस और नेक्स्ट जेन वर्जन देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है प्रीवियस जेन के कंसोल से। तो देखते हैं नेक्स्ट जेन वर्जन इसका कैसा होता है, क्या क्या इंप्लीमेंट करती है कंपनी इसमें और क्या क्या चेंजेस करती है इसमें, क्योंकि कंपनी का ये कहना है कि अब जो नेक्स्ट जेन वर्जन आएगा मार्वल्स एवेंजर का वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होगा और उस पर कंपनी काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क कर रही है। तो लेट्स सी कंपनी क्या करती है, क्योंकि ऑलरेडी इसकी स्टोरी लाइन तो चेंज हो नहीं सकती। हो सकता है डीएलसी में किसी टाइप की स्टोरी इंप्लीमेंट की जाए किसी कैरेक्टर को लेकर, चाहे वो क्लिंट बार्टन हो गया जो कि हॉकाई जिसे आप जानते हैं, या फिर डॉक्टर स्ट्रेंज हो गया या ब्लैक पैंथर हो गया, किसी को भी लेकर यहाँ पे कुछ स्टोरी भी इंप्लीमेंट की जा सकती है डीएलसी के साथ। तो अब देखते हैं कंपनी की नेक्स्ट स्ट्रेटेजी क्या होती है। फिलहाल तो उन्होंने नेक्स्ट जेन वर्जन के बारे में इसके बात की है, लेकिन अगर इसका नेक्स्ट जेन वर्जन भी सक्सेसफुल नहीं होता है तो I don't think कि कंपनी इसे कंटिन्यू करेगी इस प्रोजेक्ट को, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी बहुत सारे प्रोजेक्ट है, फाइनल फैंटेसी हो गया और भी अदर बहुत सारे बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। I don't think कि अवेंजर कंटिन्यू होगा, या हो सकता है फ्यूचर में रिबूट किया जाए इसे और टोटली डिफरेंट वे में अवेंजर को बनाया जाए। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्या आपने अवेंजर गेम खेला है, और अगर आपने खेला है तो आपको सबसे वीक पॉइंट क्या लगा है अवेंजर का और सबसे प्लस पॉइंट क्या लगा है, एडवांटेज क्या लगा है इस गेम का। तो आप मुझे कमेंट में अपने ओपिनियन जरूर दें इस गेम को लेकर। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली अपकमिंग सारी गेमिंग न्यूज रिलेटेड वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर आपको लगता है कि मेरा कंटेंट हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव होता है तो मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.